Hello students, welcome to today's video. आज हम लोग class9 Gravitation chapter का एक पर्टिकुलर टॉपिक पढ़ने वाले हैं, उसका नाम है free fall. Okay, free fall. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जानेंगे कि ये free fall क्या होता है। ओके, टर्म से ही आप लोगों को पता चल गया होगा कि free fall क्या होता है। सपोज ये जो मेरे हाथ में ये पेन है, इस पेन को अगर हम लोग छोड़ दें तो क्या होगा, नीचे की तरफ गिरेगा, ग्राउंड की तरफ। अगर हम लोग किसी भी हाइट से कोई भी ऑब्जेक्ट को छोड़ देते हैं, ओके, उसे ही free fall बोलते हैं। Very simple. That means suppose यहाँ पे हम लोग एक, अ, डायग्राम ड्रॉ करते हैं। सपोज ये एक ऑब्जेक्ट है, बॉल है, इसको हम लोग, ये ग्राउंड है, इस, इस बॉल को हम लोग क्या कर रहे हैं, इनिशियल स्पीड ज़ीरो देकर हम लोग जस्ट ड्रॉप कर रहे हैं। ओके, ड्रॉप करने से क्या होगा, ये नीचे की तरफ आएगा एंड फाइनली ग्राउंड पे रीच होगा। तो यहाँ पे जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है gravitationalforce. ओके, कौन सा force, gravitationalforce. Okay, so when an object falls freely under the action of gravitationalforce only, that is known as free fall. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, when an object, when an object falls freely under the action of what? Gravitationalforce only. Gravitationalforce only called what? Free fall. तो उसे हम लोग free fall बोलेंगे, फ्रीली फॉल करना, ठीक है। बट यहाँ पे टर्म तो बहुत सिंपल लग रहा है free fall, बट इसमें बहुत कुछ सीखने को है, बहुत कुछ जानने को भी आप लोगों को अभी मिलेगा, ठीक है। <clears throat> हम लोगों को ये जो gravitationalforce टर्म यूज़ किए हैं, ये gravitationalforce क्या है? Gravitationalforce Newton law of gravitation, यानी कि G M M by R square, हम लोग को पता है Newton law of gravitationalforce. इसी फोर्स का यहाँ पे जिक्र किया गया है, ठीक है, जिस फोर्स से अर्थ अट्रैक्ट करेगा toward it, toward the surface of the earth, that is known as free fall. Okay, तो <clears throat> यहाँ पे सपोज हम लोग एक ऑब्जेक्ट को, एक ऑब्जेक्ट, फ्रेश ऑब्जेक्ट हम लोग यहाँ पे पकड़ते हैं, एक ऑब्जेक्ट को हम लोगों ने छोड़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो Acceleration due to gravity आएगा, यानी कि जी, स्मॉल जी। आप लोगों को पता होगा कि small g is acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity क्या होगा, इसका एक्सप्रेशन क्या होता है? अगर आप लोगों ने मेरा पहला दो तीन video gravitation chapter का देखा है तो आप लोगों को ये ज़रूर पता होना चाहिए कि इसका जो फॉर्म है वो आता है G M by R square. Okay, G M by R square, that is the expression gravitational, sorry acceleration due to gravity का फॉर्मूला। तो यहाँ पे एक, एक आप लोगों को एक सिचुएशन देता हूँ, ठीक है। एक हम लोग फेदर लेते हैं, फेदर, और एक हैमर। हैमर पता है, हथौड़ा, हैमर। दोनों को क्या करेंगे, सेम हाइट से दोनों को नीचे छोड़ेंगे, ठीक है, सेम हाइट से। क्या बोला मैंने, same height, same height, same height से मैंने नीचे छोड़ा। मेरा क्वेश्चन ये है कि कौन सा ऑब्जेक्ट, फेदर या फिर हैमर, नीचे गिरेगा जल्दी, कौन सा जल्दी ग्राउंड को टच करेगा? ग्राउंड फ्लैट है, फेदर और हैमर में से कौन सा ऑब्जेक्ट जल्दी नीचे गिरेगा? I hope आप लोगों का आंसर हैमर होगा कि हैमर सबसे जल्दी नीचे गिरेगा, राइट। अगर आप लोगों का आंसर हैमर है तो आप लोगों का गैस सही नहीं है, ठीक है। आंसर होगा दोनों एक साथ गिरेगा, both will reach together. Okay, both will reach at same time, ठीक है, दोनों सेम टाइम में नीचे गिरेगा। अगर इन दोनों को हम लोग वैक्यूम में ये experiment, V S C W M, vacuum में ये एक्सपेरिमेंट करते हैं, जहाँ पे ओनली gravitationalforce या फिर, अ, gravity of earth attract, attract करेगा इस ऑब्जेक्ट को, ठीक है। वाई, रीजन क्या होगा, क्यों ये दोनों एक साथ गिरेगा? रीजन है ये जो जी आप लोग देख रहे हैं, ओके, जी का एक्सप्रेशन, ये जो जी हम लोगों ने यहाँ पे लिखा एक्सप्रेशन, जी में, स्मॉल जी में देखिए किन किन के ऊपर डिपेंड करता है, मास, किसका mass, mass of earth, R means radius of earth, यानी कि this is, this is constant which is 9.8 metre per second square, हम लोगों को पता है। ये ऑब्जेक्ट के मास के ऊपर डिपेंड करता ही नहीं है। रीजन क्या होगा, because Acceleration due to gravity small g does not depends, does not depends on what? Mass of objects, ठीक है, मास ऑफ ऑब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता ही नहीं है, दैट इज वाई दोनों एक साथ नीचे गिरेगा। अभी free fall के पार्ट में ये तो जान गया कि ये एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity जो है मास के ऊपर डिपेंड नहीं करता, तो कोई भी ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट ले लो, एक आयरन का बॉल और एक पेपर का बॉल, दोनों अगर छोड़ देंगे वैक्यूम में तो दोनों क्या होगा, free fall के समय दोनों एक साथ गिरेगा, ठीक है। दैट इज द आइडिया और कॉन्सेप्ट ऑफ free fall, ठीक है, जहाँ पे सिर्फ acceleration due to gravity act हो रहा है। अच्छा, ये तो गया free fall. अभी यहाँ पे कुछ इक्वेशंस आएगा जिसको यूज़ करके हम लोग बाद में न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो इक्वेशंस क्या क्या आएगा, equations of motion, ठीक है, इन केस ऑफ या फिर for free fall, free fall के केस पे कुछ इक्वेशन। दिस इक्वेशंस आप लोगों को पता है, ओके, आप लोगों को पता है, जो लोग, अ, जो स्टूडेंट्स मोशन चैप्टर अच्छी तरीके से किया होगा आप लोगों को ये इक्वेशंस डेफिनेटली पता है। मोशन में तीन इक्वेशंस था, क्या था, v equal to <coughs> u plus A T, s equal to U T plus half A T square, v square minus u square is equal to two A S. यही इक्वेशंस होगा यहाँ पे, बट थोड़ा चेंज आएगा। क्या चेंज आएगा? चेंज ये है कि सपोज एक ऑब्जेक्ट यहाँ से गिर रहा है, ओके, आ, कहाँ पे ड्रॉ करना है, यहाँ पे ड्रॉ करना है। सपोज एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे, यहाँ से गिर रहा है और यहाँ पे आके गिरेगा, तो इसका हाइट सपोज एच है। free fall के समय acceleration will be equal to g, g के समान हो जाएगा एक्सेलरेशन, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ gravity एक्ट हो रहा है। ओके, हाइट हो गया, हाइट हो गया एच। तो हम लोग इसी इक्वेशन को v is equal to u plus G T लिखेंगे, ए के जगह पे g, s के जगह पे height U T plus half G T square, very simple. Next v square minus u square equal to two G H, यानी कि ए को हम लोग जी से रिप्लेस किया, एस को हम लोग एच से रिप्लेस किया, ठीक है, दिस इज द पार्ट। तो ये हो गया हम लोग का free fall का इक्वेशंस। फाइन, वेरी सिंपल है। अभी यहाँ पे कुछ साइन कन्वेंशन है। साइन कन्वेंशन ये है कि, अ, जनरली जो अगर एक ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे की तरफ गिरता है तो gravity उसको पुल करेगा, यानी कि इसी डायरेक्शन में है, तो डाउनवर्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन हम लोग इसको पॉजिटिव पकड़ेंगे, ठीक है। कोई, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है तो इसको हम लोग पॉजिटिव पकड़ेंगे, जी, पॉजिटिव जी, ओके। और कोई ऑब्जेक्ट अपवर्ड जा रहा है, ठीक है, सपोज हमने एक, एक स्टोन को ऊपर थ्रो किया, तो थ्रो करने से क्या होगा, ये ऊपर की तरफ जा रहा है और gravity उसे नीचे की तरफ पुल कर रहा है, यानी कि ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रहा है और gravity नीचे की तरफ, इसका वी ऊपर की तरफ है, gravity नीचे की तरफ, दोनों ऑपोजिट है। एज ए रिजल्ट हम लोग इसको नेगेटिव पकड़ेंगे, नेगेटिव वैल्यू। समझ में आ रहा है? इन दोनों यूज, इन दोनों को यूज़ करके, साइन कन्वेंशन यूज़ करके हम लोग आ, बाद में न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो आई होप ये free fall का पार्ट जो है आप लोगों को सिंपल वे में बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर डाउट रहता है तो डेफिनेटली आप लोग कमेंट कर सकते हैं। और, और एक बात, जो जो स्टूडेंट नए हैं इस चैनल पे एंड आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और playlist में जाके अपना मनपसंद चैप्टर्स, शॉर्ट्स और छोटा-छोटा एक्सपेरिमेंट मैं यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ, so as to make physics more interesting, ठीक है। आप लोग वो वीडियोस भी देख सकते हैं एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.